साथ विदेसी नीता, आठ हज़ार महमान, दस पॉइंट में जानिये क्यों खास है नरिंद्र मोधी का तीसरा शपत समारू विदेस मंत्राले का कहना ही कि मोधी के शपत ग्रहन समारू में दूसरे देशों की प्रमूखों का शामिल होना भारत की अपनी पडोसी पहले नीती और सागर द्रश्चिक कौन को दी गई प्राथमित्ता के अनुरूप है नरिंद्र मोधी आज लगाता तीसरी बार प्रधान मंत्री पत की शपत लेंगे मोधी का यह शपत समारू कई मायनों में खास है एक तरफ जहां नरेंद्र मोदी देश के पहले प्रधान मंत्री जवाहरलाल नहरू के बाद लगातार तीसरी बार पीम बनने वाले दूसरे नेता है नहरू ने 1952, 1957 और 1962 के आम चुनावों में जीत हासल कर लगातार तीसरी बार प्रधान मंत्री बनने का कारणामा किया था वहीं दूसरी तरफ मोदी के शपत ग्रहन समारू में कई पड़ोसी देशों के प्रमूखों सहित कई विदेशी गणमाने व्यक्ति भी शामिल होंगे लोग सब चुनावों के बाद भारतिय जंता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बन कर उबरी है उसे 240 सीटे मिली जबकि NDA गटवंधन को 293 सीटे मिली है इस तरह NDA ने सरकार बनाने का दावा पेश लिया है दस पॉइंट में समझे क्यों खास है यह शबत प्रचंड और भूटान के प्रथान मंतरी शेरिंग तोवगे न इस कारिक्रम के लिए निमंतरन स्विकार कर लिया है विदेश मंतराले का कहना है कि नरिंद्र मोदी के शपत ग्रहन समारों में भाग लेने के लिए नेताओं की यात्रा भारत की और से अपनी पड़ोसी पहले नीती और सागर द्रश्टी कौन को दी गई सर्वोच प्रात्मिक्ता के अनुरूब है 2014 और 2019 में S.A.A.R.C. यानि दक्षन एशियाई छेत्रिय सहयोग संगटन देसों और B.I.M.S.T.E.C. यानि की बहु छेत्रिय तक नेही और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल देसों की नीता क्रमसल शपत ग्रहन समारू में भाग ले रहे हैं इस तरह वैज वाहर लाल नहरू के रिकॉर्ड की बराबरी करेंगे नरिंद्र मोदी के शपत ग्रहन में करीब 8000 महमान शामिग होंगे शपत ग्रहन समारू की मदी नजर राश्ट्री राजधानी में सुरक्षा की कड़ी इंतिजाम किये गए हैं शपत ग्रहन समारू की मदी नजर अधिकारियों ने 9 और 10 जून को नो फ्लाइंग जॉन गोशित कर दिया है वी आईपी मुवमेंट के दोरान ट्रैफिक को नियंद्रित करने के लिए करीब 1100 ट्रैफिक कर्मिच्वारियों को तैनात किया गया है शपत ग्रहन समारू ऐसे समय में हो रहा है जब भाजपार नेद्रतवों और उसके सयोगी दलों की वेच मंत्री मंदल में जगे को लेकर ग्रहन चर्चा चल रही है अमित्स शहा और राजनात सिंग जैसे वरिष्ट भाजपनीता पार्टी अध्यक्ष जेपी नड़्डा की अलावा तैलोगु देशम पार्टी के एन चंद्रबावु नायडो यानी जेडियों के नितीस कुमार और शिवसना के एक नाश्षिंदे के बात कर रहे हैं पीटी आई की रिपोर्ट के अनुसार टीडीपी के राम मोहन नायडो यानी जेडियों के ललन सिंग, संजे जहा और राम कुमार ठाकुर और लोग जन्शक्ती पार्टी यानी राम विलास की छिराग पासवान को मंत्री मंडल में जगाब मिल सकती है लोग सबा चुनाब में 234 सीटें जीतने के बाद एन चंद्रबाबू नैडू और नितीस खुमार को प्रस्ता बेजने वाले इंडिया आलाइंस ने मोधी की गटवंधन सरकार की लंबे समय तक चलने पर संदेज जताया है मोख्की विपक्षी दल कॉंग्रीस ने कहा कि उचित समय पर उचित कारेवाई करेगी समारो के बाद राश्वपती द्रॉपती मुर्मो विदेसी गण मान्यों के लिए भोज कायजन करेंगी इस वीच कॉंगरेस नीता केसी वैनो गोपाल ने कहा कि विपक्षी नेताओं को प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नरिंद्र मोधी के श्वपत ग्रहन समारों के बारे में सरकार की और से कोई जानकारी नहीं मिली है